वो दिन था 15 अगस 1997 हमारा देश जब आजाद हुआ था तब से लेकर आज तत हम निरंतर आगे बढ़ रहे हैं भाई चारा एकता जिन्दाबाद रखते हुए ताना शाही ताकतों से लड़ रहे हैं है सत्य, साहस, सिध्धान्त, शोर्लिय और संवधान का बल्ड हमने बनाया जनता के हिद के लिए राश्ट्रिय जनता दल्ड आज लेते हैं ये प्राएं बिहार और देश की मित्ती का जो हम पर है रिण उस रिण का मान रखेंगे राम राज लाएंगे देश के वीरों को यही हमारा नमन होगा बिहार में जल्द ही तरक्ती वाला अमन होगा स्वतंतलता दिवसकी आप सभी देश वासियों और बिहार वासियों को हारदिक शुब काम नाय जै हिंद जै बिहार स्वतंत्रता दिवसकी शुबहसर पर मैं संजय कुमार शिंग्जादो जारखंड वासियों और देश वासियों को मैं हारदिक बदाई और शुब काम नाय देता हूं और मैं अपने विधान सभाज शुब के जनता को भी मैं हारदिक बदाई और सुब काम नाय देता हूं जै हिंद जै जारखंड डिप्लोमा अभियंता संग जारखंड की ओर से 38 में स्वतंत्रता दिवसकी वसर पर मैं सभी राजवासियों और देश वासियों को बदाई देता हूं जै हिंद संभिधान को बचाय रखने के लिए संकल्पने जै हिंद महस्तो है आजादी का तिरंगा खुब लहरा है अपने अतीद की गाथा पूरी दुनिया को बतला है जीनों ने दी है आजादी अपनी जान को देकर चलो इस दिन को उनके नाम कर जाए पूरे देशवासियों को आयों राजवासियों को जारकन मुक्ती मुर्चा परिवार की ओर से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुप कामनाएं एवं बधाए जै हिंद स्वतंत्रता दिवस पर आप सभी देशवासियों को हार्दिक शुप कामनाएं आये प्रन ले भारत के निर्मान का जै हिंद जै भारत कॉंग्रेस पाटी के राची महानगर जीला अध्यग्ष कुमार राजा की ओर से जार्खन और समस्देश वासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुप कामनाएं जै हिंद भारत के जनता पाटी राची महानगर की ओर से आप सबी राजवासियों को बहुत बहुत सुप कामनाएं जै हिंद मूरी की ओर से स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुप कामनाएं जै हिंद आपके आस्तितों को निखारती है और आजाती ही हमें जीना सिखाती है मर मिटेंगे हम अपने वतन के लिए जान कुर्बान है हमें अपने वतन के लिए हमसे हमारी हश्रत न पूछो क्योंकि हमने बांध रखा है सर तिरंगा कफन के लिए मैं मुसकान शर्मा आप सभी जो भी कर रहे हैं उन्हें रुकना होगा हिंदू लाइफ्स मैटर तरुमा कर दो प्रुमाइबा कर दोरे कर में लाइबान शर्माहिं लोड़ा है हिंदू लाइफ्स मैटर एंड वी नीड टू स्टॉप हिंदू जैनुसाइड जो भी कर रहे हैं उन्हें रुकना होगा हिंदू लाइफ्स मैटर बांगलादेश में राजनेतिक अस्थिर्ता के कारण एक बहुत ही भयावय संकट उत्पन हो रहा है और उस संकट में सबसे बड़ा विक्टम हो रहा है बंगलादेश में बसा हुआ हिंदू समाज और महा के अलप संक्यों माताओं और बेहनों को इसाथ दुशकर्म हो रहा है हमारे हिंदू भाईयों को और अलप संख्यों को के साथ दुराचार हो रहा है उनके साथ निर्ममता से पेश आकर उन हमारे धार्मिक स्थलों को भी बुरी तरहे जला दिया जा रहा है ऐसे में कलाल किले से हमारे आदर्ने प्रधानमंत्रीशी नरेंद्र मोदीजी ने भी 140 करोड भारतियों की चिंता की अभिव्यक्ति करी थी आज नारी शक्ति पाउंडेशन के सानिध्य में यहाँ पर हम सब बहने आए हैं यह दिखाने के लिए कि हिंदु समाज तो शान्ती प्रियाखन खास करकी बंगलादेश तो वो है जिसने बंगलादेश की प्रगति की गाथा में अपना पूरा योगदान करा थी जब वहाँ पर बाढ का संकट आया था तो इस कौन टेम्पल ने भंडारा लगाया था या तक कि हमारे मंदरों ने जो देवताओं के लिए चड़ावा आता है वो जन कल्यान में लगाया था हिंदू समाज वहाँ पर आठ प्रतिशत है हिंदू समाज ने बंगला देश की अर्थ विवस्था में भी कॉंट्रिब्यूट करा है नारी शक्ती फाउंडेशन के सानिध में आकर हम सब मातर शक्ती यहाँ पर मार्च कर रहे हैं ये दर्शाने के लिए ये अश्वासन देने के लिए कि बंगला देशी अलप संख्यक और बंगला देशी हिंदू समाज को ये याद कराएं कि वो अकेले नहीं है भारत की मातर शक्ती आपके साथ खड़ी है और भारत एक बहुती जिम्मेदाराना पड़ोसी मुल्क होने के नाते आपका शुब चिंतक है आपके साथ खड़ा है मिनी लंदन मैक लुसकी गंज प्रकृति की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लमहों को बिताए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राज़ी से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन जब दूरती है आप, जब धकती है सास, जब रूरते हैं अपने मुमोरता है जवाना, जब अंगलाई लेता है संकल्प, फिर बनती है कहानी, बनते हैं अनमिक निसां, देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां